हाय दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं Neeraj rai और आपका स्वागत है Pharmahuts में। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं rifaximin टैबलेट्स के बारे में। दोस्तों, आपने थंबनेल में देखा होगा कि ये टैबलेट वास्तव में दी जाती है आपके पेट से संबंधित या आंतों से संबंधित बीमारियों में। खास करके जो डायरियल कंडीशन होती है उसमें हम लोग rifaximin यूज़ करते हैं। बट यहाँ पे बता दें कि अकेली medicine यूज़ नहीं होती है, ये बहुत सारी दूसरी सपोर्टिव medicine के साथ में यूज़ होती है। तो it is not a proper treatment of diarrhoea. ये केवल मैं एक टैबलेट के बारे में बात कर रहा हूँ। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और बात करते हैं rifaximin टैबलेट्स के बारे में। दोस्तों, rifaximin टैबलेट्स एक प्रकार की antibiotic होती है, एक प्रकार की सेमी सिंथेटिक antibiotic होती हैं जो कि आपके एलिमेंट्री कैनाल के अंदर पोरली एब्जॉर्ब होती हैं और आपके पेट के अंदर में जो ई कोलाई या दूसरे बैक्टीरियाज होते हैं जो एक्चुअली डायरिया के लिए उत्तरदायी होते हैं, यानी रिस्पॉन्सिबल होते हैं, उनके प्रति ये एक्टिव होती है और उनको नष्ट करने का काम करती है। कैसे करती है? तो ये बैक्टीरिया के अंदर में प्रोटीन सिंथेसिस को रोक देती है, जिससे बैक्टीरियल ग्रोथ रुक जाती है, सप्रेस हो जाती है और आपको गैस्ट्रिक डिस्टर्बेंस जो आपका होता है उससे आपको राहत मिलती है, उसको रिड्यूस करती है। तो इस तरह से ये काम करती है। मार्केट में rifaximin tablets 200 mg, 400 mg and 550 mg यानी 550 mg में अवेलेबल होता है, जिसमें 400 mg सबसे ज़्यादा यूज़ में आता है। अब अगर इसके ब्रांड्स की मैं बात करूं तो इसकी बहुत सारी ब्रांड आती है, जैसे ये सिबॉस के नाम से आती है, डुफाक्सिमिन के नाम से आती है, मार्केट में रिफाकेम के नाम से आती है, इसके अलावा rifagut के नाम से आती है। एंड इसकी बहुत सारी ब्रांड है, आप कोई भी ब्रांड ले सकते हैं जो भी आपको डॉक्टर रिकमेंड करते हैं। आप कोशिश करें कि आपको जेनरिक medicine मिले तो आपको सस्ती भी पड़ेगी और काम लगभग एक तरह से करती है। मैं बोल रहा हूँ लगभग एक तरह से करती है, ठीक है। rifaximin टैबलेट्स की Uses की अब हम बात कर लेते हैं। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया कि ये टैबलेट यूज़ होती है इन जीआई अपसेट, खास करके डायरियल कंडीशन में। तो इसको हम लोग ट्रेवल्स डायरिया में यूज़ करते हैं। ट्रेवल्स डायरिया होती क्या है? तो ट्रेवलर डायरिया एक्चुअली एक डायरियल कंडीशन होती है जिसमें लूज मोशन के साथ में स्टमक क्रैम्प होता है, पेट में ऐंठन होती है, नाभि के पास में, नितंब यानी पेड़ू के पास में, ठीक है। तो अगर वहाँ पे ऐंठन हो रही है, दर्द हो रहा है, साथ में डायरिया हो रहा है, तो हम लोग rifaximin का यूज़ करते हैं, ज़्यादा इफेक्टिव होती है। साथ में हिपैटिक इंसेफेलोपैथी में भी इसका यूज किया जाता है, इरिटेबल बाउल सिंड्रोम में भी इसका यूज किया जाता है। इसके अलावा नॉर्मल डायरिया में भी इसका यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे ध्यान रखना कि जब डायरिया के साथ में हमारा स्टमक पेन होता है तब rifaximin कुछ दूसरी सपोर्टिव medicine के साथ में यूज की जाती है। बात करें कुछ स्पेशल प्रिकॉशंस की कि किन बातों का ध्यान आपको रखना चाहिए, तो सबसे पहली बात तो अगर आप इसके प्रति हाइपर सेंसिटिव हैं तब आपको ये medicine नहीं लेनी चाहिए। इसके अलावा ये medicine डिसेंट्री में नहीं लेनी चाहिए क्योंकि इसका एक साइड इफेक्ट आएगा जो ये डिसेंट्री काज करती है। एंड ये medicine लेने से पहले या कोई medicine लेने से पहले आपको अपने डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। वीडियोस केवल आपके नॉलेज को बढ़ाने के लिए होते हैं, आपको medicine प्रेस्क्राइब नहीं की जाती है। ध्यान रखिए इस बात का कि बिना प्रिस्क्रिप्शन के कोई medicine ना लें, क्योंकि आपको नहीं पता कि आपको क्यों कौन सी बीमारी हुई है। हो सकता है डायरिया किसी और वजह से हो रहा हो, तो इस वजह से आप नॉलेज तो ले लीजिए, लेकिन दवा लेने के लिए डॉक्टर के पास ज़रूर जाएं। दोस्तों अगर इसके साइड इफ़ेक्ट की मैं बात करूँ अब तो इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट रेयरली दिखाई पड़ते हैं, जैसे आपको टेस्ट लॉस हो सकता है, यानी आपको खाने में टेस्ट नहीं आ सकता है, या फिर डिसेंट्री हो सकती है, जो इसी वजह से हम इसको इसका साइड इफ़ेक्ट भी है। इसके अलावा वेट डिक्रीज़ हो सकता है अगर आप ये लंबे समय तक लेते हैं। इसके अलावा एनोरेक्सिया हो सकता है। तो ये सारे आ, वो जो साइड इफ़ेक्ट हैं वो आपको देखने को मिलते हैं। साथ में nausea and nasal passage irrigation भी महसूस हो सकता है अगर आप ये लंबे समय तक यूज करते हैं। तो ये कुछ साइड इफ़ेक्ट हैं जो कि रेयरली दिखाई पड़ते हैं जब आप बहुत दिन तक यूज करते हैं, और नॉर्मली पाँच से छः दिन आपको यूज करना होता है तो उसमें कोई साइड इफेक्ट दिखाई नहीं पड़ते हैं। बस अगर आप डोज को एक्सीड नहीं करते हैं, डोज बढ़ा के नहीं लेते हैं, तो आपको कोई साइड इफेक्ट नहीं दिखाई पड़ेंगे। लास्ट में हम लोग बात कर लेते हैं ये medicine दी कितनी जाती है। तो ये जो medicine है वो 200 mg, 400 mg और 550 mg, 550 mg में आता है। तो मैंने आपको बताया कि सबसे ज़्यादा 400 mg हम यूज करते हैं, बट सीवियरिटी के अनुसार आपको दी जाती है। देखा जाता है कि कितने दिन से आपको डायरिया है और कितनी बार आपको डायरिया हो, ये दस्त लग रहे हैं, कितनी बार आपको डायरिया की प्रॉब्लम आ रही है, उस हिसाब से दवा की जो डोज है वो निर्धारित की जाती है। इस वजह से कहा जाता है कि अपने डॉक्टर से संपर्क करें तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा होगा। बाकी कोई भी जो medicine ये होती है 200 mg से लेकर के 550 mg दिन में दो या तीन बार देते हैं। नॉर्मली दो दिन में दो बार दिया जाता है, सुबह और शाम। खाना खाने के बाद आपको ये medicine लेनी होती है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो जिसमें हम लोगों ने बात की इस medicine के बारे में। मैं आप, आपको कुछ इन्फॉर्मेटिव लगा हो, इन्फॉर्मेशंस मिली हो तो चैनल को Subscribe कर दीजिएगा। इस तरह के वीडियो देखने के लिए अपने दोस्तों के पास ज़रूर शेयर करेगा। दोस्तों हमारा एक हेल्थ मुखिया चैनल है जिसपे हम लोग नेचुरली किसी भी बीमारी को सही कैसे करें उस पर वीडियो बनाते हैं और आपको डाइट से संबंधित चीज़ें बताते हैं। तो वो चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ज़रूर से ज़रूर उसको Subscribe करिएगा उस तरह से वीडियो देखने के लिए। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।